भारत में हर तरह की आपदा से वर्ष भर में जितनी मौतें होती हैं, उससे कहीं सौ ज़्यादा मौतें सड़क दुर्घटना से होती हैं। शायद आप सब इस सच्चाई को जान भी रहे हों, लेकिन क्या आपने कभी सोचा इन्हें कैसे रोका जा सकता है? समृद्धि की सड़क पर गति पकड़ रहे देश में वाहनों की संख्या भी लगातार बढ़ रही है और सड़कों की लंबाई भी। लेकिन दुखद यह है कि मार्ग दुर्घटनाएँ और उनमें हो रही मौतों की संख्या बढ़ रही है। भारत में बीते वर्ष सड़क दुर्घटनाओं में मौतों की संख्या में वृद्धि एक चेतावनी है। इन सड़क दुर्घटनाओं में दो पहिया वाहन सबसे अधिक मौतों का कारण बन रहे हैं। पिछले वर्ष की तुलना में 2021 में सड़क दुर्घटना में 16.8 प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई, जिसमें से 19 प्रतिशत दुर्घटनाएँ भारत में शराब पीकर वाहन चलाने के कारण हुई। विश्व बैंक के अनुसार भारत में हर चार मिनट में एक मौत सड़क दुर्घटना से होती है तथा वर्ष 2021 में कुल एक लाख पचपन हजार से ज़्यादा लोगों की मौत हुई। बासठ लाख किलोमीटर से अधिक लंबे सड़क नेटवर्क में सुरक्षित यातायात चिंता का विषय बना हुआ है, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट की सख्त टिप्पणी के बाद सरकार ने एक कमेटी गठित की थी और इस कमेटी ने साफ तौर पर कहा था कि एक दीर्घकालिक, टिकाऊ और सफल सड़क सुरक्षा नीति तभी बन सकती है जब जमीनी स्तर पर रिपोर्टिंग और मॉनिटरिंग का काम सही तरह से किया जाए, और यह तभी संभव है जब सरकार सशक्त और जनता जागरूक होगी। इसके लिए परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने 2019 में moter vahan कानून को संशोधित करते हुए धारा 134 ए शामिल किया, जिसमें प्रावधान किया गया है कि यदि कोई व्यक्ति दुर्घटना के समय घायल व्यक्ति की मदद करता है तो उस पर कोई सिविल और आपराधिक कार्रवाई नहीं की जाएगी। अपनी और लोगों की सुरक्षा के लिए आप भी सड़कों की सुरक्षा का ऑडिट कर सकते हैं। जहां कहीं भी कुछ गलत दिखे, जैसे अवैध कट, खराब सिग्नल, गड्ढे आदि, जिससे दुर्घटना का खतरा हो, तत्काल उसका फोटो खींचें, वीडियो बनाएं और इस नंबर पर सेंड कर दें। निश्चय ही हम सभी के सामूहिक प्रयास सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने में सफल साबित होंगे और आपका ये प्रयास किसी की ज़िंदगी बचा सकता है। धन्यवाद।